दोस्तों, राजस्थान में कोचिंग नहीं खुलने की वजह से हजारों लाखों लोगों की नौकरियों पर संकट आ गया है। अकेले कोचिंग सिटी राजस्थान के kota शहर में, जिसको कि शिक्षा नगरी के नाम से भी जाना जाता है, वहां पर तीन हज़ार हॉस्टल्स और करीब दो हज़ार पीजी हैं और करीब इतने ही मेस संचालक हैं। अब उनकी नौकरियों पर संकट आ गया है। दोस्तों, केंद्र सरकार की तरफ से सभी राज्य की राज्य सरकारों को पंद्रह अक्टूबर के बाद में कोरोना के हालातों को देखते हुए सभी कोचिंगों को शुरू करने के आदेश दे दिए थे और उनमें से कई राज्यों ने तो कोचिंगों को खोलने की तारीखों की घोषणा भी कर दी थी, लेकिन अभी तक राजस्थान में इस पर कोई निर्णय नहीं लिया गया है। इससे kota की कोचिंग इंडस्ट्री और हॉस्टल संचालक तथा अन्य संस्थाएं जो भी इस व्यवसाय से जुड़ी हुई हैं, उन सभी ने kota में सभी कोचिंगों को खोलने की मांग रखी है। दोस्तों, करीब नौ महीने से kota में सभी कोचिंगें, सभी हॉस्टल्स पूरी तरह से बंद हैं, जिसकी वजह से पूरे kota का कारोबार ठप पड़ा है और kota की आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब हो चुकी है। दोस्तों, kota में हॉस्टल संचालक, कोचिंग संचालक और अन्य संस्थाओं ने मिलकर नगरीय विकास मंत्री श्री शांति धारीवाल जी को ज्ञापन देकर जल्द से जल्द kota में सभी कोचिंग संस्थानों को शुरू करने की मांग की है। दोस्तों, अगर यहाँ पर कोचिंगें खोलने में देर होती है तो इसका सीधा-सीधा फायदा दूसरे राज्यों की कोचिंग संस्थानों को मिलेगा और अगर ऐसा होता है तो एक बार फिर kota की कोचिंग इंडस्ट्री और हॉस्टल संचालकों को एक और बड़ा झटका लगेगा, जो शायद उनकी कमर तोड़ देगा। दोस्तों, kota की आर्थिक स्थिति पहले ही बहुत खराब चल रही है और अभी ये हालात हैं कि kota के कोचिंगों में काम करने वाले कर्मचारी, हॉस्टल में काम करने वाले कर्मचारी और इस संस्थानों से जुड़े हुए कर्मचारियों की पेमेंट देना भी उनके लिए काफ़ी मुश्किल हो गया है और उनमें से कई कर्मचारियों की तो नौकरी भी जा चुकी है और कईयों ने आर्थिक तंगी के कारण आत्महत्या भी कर ली है। दोस्तों, कई कर्मचारी जो हॉस्टल्स में काम करते थे या मेस में काम करते थे या कोचिंग सेंटर्स में काम करते थे, उनके ऊपर सबसे बड़ी उनकी लोन की किस्त की टेंशन चल रही है, जो कि वो चुकाने में पूरी तरह से असमर्थ हैं क्योंकि कारोबार पूरी तरह से ठप पड़ा है। दोस्तों, अगर एक हॉस्टल में हम पांच कर्मचारी भी माने तो kota में करीब पंद्रह हजार कर्मचारी ऐसे हैं जो अपनी नौकरी से हाथ धो चुके हैं और वो भी सिर्फ हॉस्टल से। इनमें अगर हम पीजी और मेस संचालकों को भी जोड़ दें तो ये आंकड़ा इतना ज़्यादा बड़ा हो जाएगा जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते।
दोस्तों, kota सिटी में छोटी और बड़ी सभी तरह की कोचिंग को मिलाकर देखें तो kota में हजारों कर्मचारी ऐसे हैं जो पिछले नौ महीनों से बेरोजगार बैठे हैं, जिनके घर की स्थिति बहुत ही ख़राब हो चुकी है और बहुत ही परेशानी से वो अपने घर का गुजारा कर रहे हैं। और अगर ऐसे में जल्द ही kota में कोचिंग सेंटर्स को शुरू नहीं किया गया तो आगे हालात और भी ज़्यादा बिगड़ सकते हैं। इसलिए हम सभी को एक होकर सरकार से रिक्वेस्ट करनी चाहिए कि वो जल्द से जल्द kota में सभी कोचिंग संस्थानों को एक बार फिर से शुरू कर सके, जिससे कि सभी का कारोबार दोबारा से चल सके और kota की आर्थिक स्थिति जो पहले से बहुत ज़्यादा बिगड़ चुकी है वो दोबारा से ठीक हो सके। kota में हज़ारों लाखों लोगों का रोजगार दोबारा से चल सके और kota एक बार फिर अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर सके। दोस्तों, मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी से ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि हमें सभी kota की कोचिंग संस्थानों, कोचिंग संचालकों, हॉस्टल संचालकों और अन्य संस्थाओं का पूरी तरह से सपोर्ट करना चाहिए ताकि kota में दोबारा से सभी कोचिंगें स्टार्ट हो सके, जिससे kota को अपनी आर्थिक स्थिति सुधारने में मदद मिले। धन्यवाद।